नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं दिल्ली यानी कि ब्रिटिश भारत की शाही राजधानी। 1912 में जो दिल्ली का निर्माण किया गया था तो उसके पीछे क्या रीज़न था, दिल्ली को ही राजधानी क्यों बनाया गया और दिल्ली का इतिहास क्या है, दिल्ली के जो वास्तुकार है वो कौन है, हम इस वीडियो में इसके बारे में भी जानेंगे। दिल्ली की जो राजधानी है कलकत्ता से दिल्ली क्यों लाई गई है, क्यों बनाई गई, इसके बारे में भी जानेंगे। किसके शासनकाल में दिल्ली को राजधानी के रूप में बनाने का निर्णय लिया गया, इन सारी बातों पर हम चर्चा करेंगे। और ये वीडियो दिल्ली से रिलेटेड आपके मैक्सिमम क्वेश्चन जो बहुत बारीक से बारीक क्वेश्चन है वो भी आपको क्लियर कर देगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं वीडियो को। तो जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Gopala, स्वागत है आपका Gopala Study यूट्यूब चैनल में। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी हमेशा की तरह जो रिक्वेस्ट रहती है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि वीडियो आपको ऐसे ही मिलते रहे। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम इसका इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। दिल्ली ब्रिटिश भारत की शाही राजधानी। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 1911 का जो राज्याभिषेक या दिल्ली दरबार जो सजाया गया था जार्ज पंचम के समय पे, उसका यहाँ पर आपको छाया चित्र दिख रहा है। बात करते हैं हम हमारे एक टॉपिक की। तो ब्रिटिश भारत की जो राजधानी के रूप में दिल्ली की बुनियाद महाराजा जार्ज पंचम द्वारा 1911 के राज्याभिषेक दरबार या दिल्ली दरबार जो सजाया गया था में रखी गई थी। इससे पहले भारत की राजधानी कलकत्ता थी। आप सब जानते हैं 1912 में दिल्ली को राजधानी बनाया गया और दो उन्नीस सौ ग्यारह में इसका निर्णय लिया गया था। उससे पहले भारत का जो शासन है अंग्रेज कहाँ से चलाते थे? पूरे कलकत्ता से चलाते थे। अब राजधानी के कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण के दो मुख्य कारण थे। वो क्या कारण थे हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो भारत परिषद अधिनियम 1909 या भारत शासन अधिनियम 1909 जो आया था, एक तो वो महत्वपूर्ण था। उसके अलावा एक था बंगाल विभाजन के कारण जारी संकट। बंगाल विभाजन के कारण जारी संकट का मतलब ये है कि बंगाल विभाजन कर दिया गया था 1905 में, और उसके बाद लोगों का भारी विरोध भी किया जा रहा था, जो कि 1911 में इन्होंने जार्ज पंचम ने ही उसको बंगाल विभाजन को रद्द किया था। तो एक तो वो भी कारण था, और वो अपनी गलतियों का खामियाजा की पूर्ति करने के लिए इन्होंने वहाँ से जो राजधानी थी उसको दिल्ली लाने का निर्णय किया था। अंग्रेज एक ऐसी जगह चाहते थे, अब आगे बात करते हैं, अंग्रेज एक ऐसी जगह चाहते थे जहां वे वर्ष के सभी मौसम में रह सकें। एक और मैं आपको यहाँ पर एक बात कहना चाहता हूँ दोस्तों कि बहुत सारे कमेंट्स मेरे को आते हैं कि सर देख के भी पढ़ा, कोई भी पढ़ा सकता है, क्या भी पढ़ा सकता है, लेकिन मैं यहाँ पर आपको पूरा नोट्स या जो भी पीडीएफ बनाता हूँ वो यहाँ पर आपको इसलिए अवेलेबल करवाता हूँ ताकि कि आप स्क्रीनशॉट लेकर भी बाद में भी उसको सेव करके पढ़ सके। यहाँ पर समझ लें, उसको बाद में स्क्रीनशॉट लेके अपने पास रख सके, आपको पूरा नोट्स मिल जाए।
चलिए, अंग्रेज एक ऐसी जगह चाहते थे जहाँ वे वर्ष भर सभी मौसम में रह सके। विभिन्न स्थलों की जांच के बाद अंतिम निर्णय दिल्ली के पक्ष में लिया गया। क्यों लिया गया? क्योंकि यहाँ आसानी से पहुँचा जा सकता था और यह ग्रीष्मकालीन राजधानी शिमला के समीप थी। आप सब जानते हैं ग्रीष्मकालीन जो राजधानी थी अंग्रेजों की वो थी शिमला, क्योंकि भारत में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती थी बंगाल में और शिमला में बहुत ठंडी और अंग्रेज़ों को वैसे ही यूरोप में बर्फ़ में में रहने की आदत है। तो इसमें कोई बताने वाली बात नहीं है आपको। महाभारत और मुगल साम्राज्य के साथ दिल्ली का संबंध दोनों हिंदू और मुसलमानों के लिए गौरव का प्रतीक था। इसलिए दिल्ली को इन भौगोलिक, राजनीतिक और ऐतिहासिक आधारों पर नई शाही शहर के रूप में चुना गया। ये महत्वपूर्ण कारण यहाँ पर थे। लॉर्ड हार्डिंग ने रेखा चित्रों के चयन और पर्यवेक्षक में लुटियंस और बेकर की सहायता लेने का सुझाव दिया। अब लॉर्ड हार्डिंग बोले तो उस टाइम पे जो हमारे गवर्नर थे वो थे लॉर्ड हार्डिंग, और लॉर्ड हार्डिंग ने रेखा चित्रों के चयन और पर्यवेक्षण में लुटियंस और बेकर की सहायता लेने का सुझाव दिया। अब ये लुटियन और बेकर जो है ये दिल्ली के वास्तुकार हैं, इन्होंने ही दिल्ली का निर्माण करवाया है। 1913 को यह निर्णय लिया गया कि अब कोई प्रतियोगिता नहीं होगी और बेकर और लुटियंस को प्रमुख वास्तुकार वास्तुकार और प्रधान वास्तु सलाहकार के रूप में नियुक्त किया जाएगा। इससे पहले क्या सोचा गया था कि एक एग्ज़ाम कराई जाए, परीक्षा कराई जाए, उसके थ्रू इसका निर्णय लिया जाए कि कौन इसका वास्तुकार होगा। लेकिन बाद में निर्णय लिया गया कि लुटियंस और बेकर ही इसके वास्तुकार होंगे। समिति छावनी के लिए पंद्रह वर्ग मील और शाही शहर के लिए दस वर्ग मील का क्षेत्र चाहती थी। अब यहाँ पर आप जो ये चित्र देख रहे हैं, आप देख सकते हैं वीडियो में, Advin lutians प्रमुख वास्तुकार थे और सहायक के रूप में आप यहाँ पर देख सकते हैं, इनका नाम है हर्बर्ट बेकर। ये दोनों प्रमुख वास्तुकार थे दिल्ली के। दिल्ली नगर योजना समिति ने अपनी अंतिम रिपोर्ट में एक खाका तैयार किया जिसे नई राजधानी को तीन मुख्य श्रेणी में विभाजित किया। तो जो नई राजधानी बनने वाली थी उसको तीन भागों में विभाजित किया गया था। पहली उन इमारतों पर केंद्रित थी जो सरकार नए शहर को सरकार का केंद्र बनाने से पहले प्रदान करने चाहती थी। दूसरी उन इमारतों पर केंद्रित थी जिन्हें सरकार बाद में नए शहर में जोड़ सकती थी। और तीसरी थी तीसरी वे इमारत थी जिनका निजी संस्थाओं द्वारा निर्माण करवाना, करवाया जाना था। प्रथम श्रेणी की जो इमारत थी उनको प्राथमिकता देने के दी गई थी और उनके अंतर्गत क्या क्या आना था तो सरकारी भवन, सचिवालय, प्रधान सेनाध्यक्ष का आवास, परिषद के सदस्यों का निवास, लिपिकों के लिए निवास, सड़क, जल आपूर्ति, जल निकासी, पार्क, सार्वजनिक उद्यान, वृक्ष संवर्धन सहित खुली जगह, रेलवे का निर्माण, ये सारी सारी चीज़ें जो आ रही थी ये इनकी प्रथम श्रेणी में आ रही थी, या बोले तो प्राथमिक जो सेवाएं थी इनका निर्माण करना था। रायसीना पहाड़ी पर स्थित सरकारी भवन और दो सचिवालय भवन सरकार के केंद्र बनने थे। रायसीना पहाड़ी की ऊंचाई और उसके पीछे की ऊंची जमीन को अनुकूल माना गया था। आज भी राष्ट्रपति भवन जो हमारा है वो रायसीना पहाड़ी पर भी ही बना हुआ है। लुटियंस और बेकर ने भारतीय वास्तुशिल्पी तत्वों को अपनी इमारत में इमारतों में सम्मिलित किया। लुटियंस को वायसराय भवन बनाने की प्रेरणा सांची स्तूप और उसकी रेलिंगों से मिली और दूसरी ओर बेकर ने छतरियों और जालियों जैसे वास्तुशिल्पी तत्वों को सम्मिलित किया। तो आप यहाँ पर एक क्वेश्चन आपका बन के आता है कि सांची स्तूप किस भवन को सांची स्तूप का प्रतीक माना जाता है, तो किस भवन को माना है? वायसराय का जो भवन था उसको बनाने की प्रेरणा सांची स्तूप से ली गई थी, जो कि मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है। बेकर द्वारा अभिकल्पित संसद भवन प्रारंभ में एक अलग इमारत नहीं थी, बल्कि यह सरकारी भवन का ही हिस्सा था। इसे परिषद कक्ष कहा जाता था। सदस्यों की संख्या में वृद्धि के साथ सरकार को एक बड़ी इमारत बनाने की आवश्यकता महसूस हुई थी। 1914 तक परियोजना की अनुमानित लागत लागत थी इसकी दस करोड़ एक लाख छाछठ हज़ार पाँच सौ रुपये थी, जो परियोजना के अंत तक काफ़ी बढ़ गई थी। यह कार्य काफ़ी हद तक इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस तक पूरा हो गया था। वायसराय भवन, जिसे आज राष्ट्रपति भवन के नाम से जाना जाता है, के पहले निवासी लॉर्ड अर्निन थे। अब यहाँ पर क्वेश्चन आपका बन सकता है कि पहले निवासी कौन थे, तो लॉर्ड अरविंद जो थे इसके पहले निवासी थे। नया शाही शहर तीन हजार एकड़ में फैला था। 1931 में इसका अंततः उद्घाटन किया गया। यह आज लुटियंस की दिल्ली के नाम से जाना जाता है। तो दिल्ली का जो वास्तुकार है वो कौन है? लुटियंस। और दिल्ली का कुछ उस समय का 1912 में जब दिल्ली तैयार हुई थी उन्नीस सौ उनतीस में, तब ये वाला नज़ारा उसका था। आप देख सकते हैं फोटो पर, ये काफ़ी पुरानी तस्वीर है, मैंने इसको भी यहाँ पर सम्मिलित किया है। तो ये दिल्ली का इतिहास रहा और दिल्ली का निर्माण कैसे हुआ, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको क्लियर हो गई होगी। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, thank you so much.